जब घर में कोई भी हरी सब्ज़ी ना हो और ऐसे में समझ ना आए कि आज खाने में क्या बनाया जाए, जो बनाने में आसान हो, खाने में टेस्टी भी हो और सबसे बड़ी बात घर में सबको बहुत पसंद आए। तो आज की recipe ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, मैं गारंटी से कहती हूँ आपको ये recipe बहुत पसंद आएगी। तो देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो आज की जो recipe इसको बनाने के लिए मैंने गैस पे रखी है कढ़ाई, इसमें डाल देंगे हम एक गिलास पानी। पानी डालने के बाद में डाल देंगे हम दो मीडियम साइज़ के प्याज। दो मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पे टमाटर लिए हैं, साथ में डाल देंगे तीखेपन के लिए दो सूखी लाल मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है पाँच से छः काजू और मसालों के फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक टुकड़ा दालचीनी का, साथ में चार से पाँच लौंग ली है। सभी चीज़ों को डालने के बाद में अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे, यानी मध्यम आंच पे, और मीडियम फ्लेम पे लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकाना है इन सभी चीज़ों को, ताकि सभी चीज़ें नरम सी हो जाएँ और कुक हो जाएँ। तो मैं इसको कवर करके पकाऊंगी ताकि सभी चीज़ें अच्छे से पक जाएँ और टाइम बहुत कम लगे। तो लगभग तीन चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे तीन मिनट के बाद चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सभी चीज़ें अच्छे से कुक हो गई हैं, नरम हो गई हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट। अब गैस को बंद कर देंगे। अब सभी चीज़ों को हम प्लेट पे निकाल लेते हैं। और जो हमने खड़े मसाले ऐड किए थे, लौंग, दालचीनी, उनका जो फ्लेवर था बॉयल होने के बाद में पानी में अच्छे से आ गया है, तो वो पानी हम यूज़ कर लेंगे। लेकिन जो खड़े मसाले उसको हटा देंगे, साथ में जो छिलका टमाटर का उसको भी निकाल देंगे। इससे जो ग्रेवी बनेगी बहुत ही क्रीमी सी बनेगी छिलका हटाने के बाद में। अब सभी चीज़ों को हम ठंडा कर लेंगे, उसके बाद मिक्सी में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और ग्राइंड करने के जो पानी लगेगा वो हम पानी कढ़ाई में से यूज़ कर लेंगे। अभी हम क्या करेंगे, फिर से रखेंगे सेम कढ़ाई। हम बहुत ही कम बर्तन यूज़ करने वाले हैं आज की recipe में। इसमें डाल देंगे हम एक कप मखाना और मखाने को हम अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे ताकि मखाने अच्छे से क्रिस्पी करारे से हो जाएं। और यहाँ मखानों को मैंने दो तीन मिनट के लिए अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया है। मखाने अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं, इनको प्लेट पे निकाल लेंगे। तो ये देखिए मखानों को मैंने प्लेट पे निकाल लिया है। अब फिर से हम कढ़ाई में डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े साइज़ के आलू और इसको मैंने क्यूब में कट कर लिया है। आलू को हम बहुत बड़े बड़े साइज़ में नहीं कट करेंगे। अब आलू को हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। हमें आलू को इस तरह से फ्राई करना है कि आलू अंदर से पक जाए और बाहर से क्रिस्पी हो जाए। और यहाँ पे आलू को मैंने देखिए अच्छे से फ्राई कर लिया है, बाहर से बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं। अब चेक कर लेते हैं कि अंदर से कुक हुए कि नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे चाकू लिया है, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आलू एकदम अच्छे से नरम हो गए हैं। हमें आलू को ऐसे फ्राई करना है कि आलू बाहर से फ्राई हो जाए लेकिन अंदर से कुक भी हो जाए, कच्चे ना रहें। तो यहाँ पे देखिए मैंने आलू को प्लेट पे निकाल लिया है। अब जितना तेल कढ़ाई में बचा हुआ है इसी से हम बनाएंगे आज की ग्रेवी। तो पहले हम गैस को मीडियम कर देंगे। तो पहले हम तड़के के लिए डाल देंगे कुछ खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पे लिया है आधी चम्मच जीरा, एक चौथाई सौंफ और दो सूखी हरी इलायची।
सभी चीज़ों को तेल में पहले अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक खड़े मसाले फ्राई हो रहे हैं, मैं आपको सूखे मसाले दिखा रही हूँ जो हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। तो बहुत ही सिंपल और बेसिक मसाले मैंने यहाँ पे लिए हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है ग्रेवी के लिए एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्ज़ी मसाला, आधी चम्मच काश्मीरी मिर्च का पाउडर, एक चौथाई हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, एक चुटकी हींग। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच बेसन। बेसन से ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, स्किप मत करिएगा। तो ये देखिए, खड़े मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मसाले डालने के बाद में हम गैस को बिल्कुल धीमा कर देंगे तो मसाले जल जाएँगे। अभी कुछ धीमी धीमी आंच पे हम मसालों को पहले अच्छे से भून लेते हैं। तो लो फ्लेम पे लगभग एक मिनट के लिए मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। मसाले बहुत अच्छे से भुन गए हैं। साथ में जो हमने बेसन ऐड किया था, वो भी अच्छे से भुन गया है। और मसाले जल ना जाए तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी दो चम्मच पानी। अच्छे से मिला देंगे। अब मसालों को अच्छे से हम भून लेते हैं। और यहाँ पे पानी डालने के बाद में देखिए जो मसाले हैं कितने अच्छे से भुन गए हैं, तेल भी सेपरेट हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पेस्ट। तो टमाटर, प्याज सभी चीज़ों को ठंडा करने के बाद मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया था, डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को हम मसालों के साथ में अच्छे से पहले मिला देते हैं। और यहाँ पे देखिए जो मसाले हैं पेस्ट में अच्छे से मिक्स हो गए हैं, ये देखिए कितनी अच्छी रंगत आ गई है। अब जितना पेस्ट मसालों का लगा हुआ था जार में, उसे मैंने कढ़ाई में जो पानी रखा हुआ था पहले बॉयल करने के टाइम पे, वो मैंने ऐड कर दिया है, अच्छे से मिला दिया है ताकि जो मसालों का फ्लेवर पानी में है वो भी इसके अंदर आ जाए। अच्छे से मिला देंगे। तो अच्छे से मसालों को मिलाने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको कवर कर देंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आँच पे पकाएँगे, लेकिन छोड़ना नहीं है, इसको बीच बीच में चेक करते रहेंगे ताकि जो मसाले हैं तले चिपक के जल ना जाए। तो एक मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटा दिया है, अच्छे से मिला देंगे मसालों को। तो मसालों को एक बार फिर से अच्छे से मिलाने के बाद में इसको हम फिर से ढक देंगे और ढक के इसको हमें पकाना है लगभग तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे। कवर कर देते, छोड़ देते हैं। और यहाँ पे लगभग तीन से चार मिनट के लिए मसालों को मैंने ढक के अच्छे से भून लिया है और ये देखिए मसालों ने कैसे तेल सेपरेट कर दिया है और बहुत अच्छी महक आ रही पूरे किचन में मेरे, अच्छे से मिला देंगे। तो मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, लेकिन मसाले के टेस्ट को और बढ़ाने के लिए अपनी सब्ज़ी को एकदम मार्केट जैसा लुक देने के लिए हम इसमें कर देंगे तीन बड़े चम्मच दूध की मलाई। आप चाहें दूध की मलाई की जगह पे फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ मलाई ली है। मलाई डालने के बाद में इसको हमें लगातार चलाना है जब तक मलाई जो है वो अच्छे से मसालों में मिक्स ना हो जाए। आप चाहें तो बिना मलाई की सब्ज़ी बना सकते हैं, लेकिन मलाई डालने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इधर रेस्टोरेंट ढाबे जैसा। तो ये देखिए कैसे मलाई अच्छे से मिक्स हो गई मसालों के साथ में, कितनी अच्छी रंगत भी आ गई है। अब साथ में टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कसूरी मेथी। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधे चम्मच चीनी। चीनी डालने सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन आप चाहे स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे तो ये देखिए मसाला कितने अच्छे से भुन गया है, बहुत बहुत टेस्टी मसाला बनके तैयार हो गया हमारा। अब इसमें ऐड कर देंगे हम ये फ्राई किए हुए आलू।
तो पहले हम आलू को हल्का सा मसालों के साथ में अच्छे से भून लेंगे ताकि मसालों का जो फ्लेवर है वो आलू में अच्छे से आ जाए। तो पहले भून लेते हैं मसालों के साथ में आलू को। आलू को मसालों के साथ में अच्छे से भूनने के बाद में अब इसमें ऐड कर देंगे हम ग्रेवी के लिए पानी। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है। बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है फ्रेंड्स, इतनी टेस्टी बनती है कि आप इसके आगे मटर पनीर, शाही पनीर को भी साइड में कर देंगे। बहुत बहुत आसान रेसिपी है, खाने में बहुत टेस्टी है। अब पहले हम ग्रेवी को अच्छे से बॉईल कर लेते हैं। जब ग्रेवी पकना शुरू हो जाएगी फिर हम इसमें ऐड कर देंगे मखाने। और मखाने डालने के साथ ही साथ हम गैस को बिल्कुल धीमा कर देंगे और अच्छे से मिलाने के बाद में इसको हम कवर कर देंगे और लगभग एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पे पकने देंगे। आप चाहें बीच में चेक कर सकते हैं। तो कवर कर देते हैं और छोड़ देते हैं पकने के लिए। और यहाँ पे लगभग दो मिनट हो गए हैं सब्जी को लो फ्लेम पे पकते हुए। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे, लेकिन ढक्कन नहीं हटाएंगे, ढक्कन हटाएंगे हम एक मिनट के रेस्ट के बाद। तो छोड़ देते हैं। और यहाँ पे एक मिनट के रेस्ट के बाद ढक्कन हटा लेते हैं और चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए क्या रंगत आई हमारी रेसिपी की, देखते बस मुंह में पानी आ जाए। एकदम रेस्टोरेंट ढाबे को टक्कर देने वाली हमारी ये आलू मखाना मलाई की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। ग्रेवी एकदम परफेक्ट है। अभी ठंडी हुई तो और गाढ़ी सी हो जाएगी। अब टेस्ट को बढ़ाने के लिए डाल देंगे ऊपर से बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सर्व कर दिया है अपनी गर्मा गर्म आलू मखाना मलाई को। इतनी टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स कि आप खाएंगे तो बस उंगली चाटने को मजबूर हो जाएंगे। घर में गेस्ट आने वाले हो, समझ ना आए कि पनीर नहीं है क्या बनाए, तो ये मस्ट है रेसिपी है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो आई है पसंद तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं ऐसी हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपी के साथ में। अभी के लिए take care and bye bye. आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.